Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों आज मैं लेके आई हूँ water polo खेल से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके। जैसा कि दोस्तों डेली बेसिस पे मैं एमसीक्यूज के प्रैक्टिस करा रही हूँ विभिन्न खेलों से रिलेटेड, जो भी खेल बचे हुए हैं उसका भी मैं जल्द से जल्द पूरा करूँगी। उसके बाद आपके प्रीवियस ईयर के 125 क्वेश्चंस का मैं प्रैक्टिस कराऊंगी डेली बेसिस पे। तो बने रहिए मेरे चैनल पे डेली बेसिस पे अपने प्रैक्टिस को करने के लिए। तो चलिए चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन है दोस्तों को water polo की गेंद का भार कितना होता है? तो water polo की गेंद का भार 400 से 450 ग्राम होता है। कितना होता है water polo की गेंद का भार? 400 से 450 ग्राम का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुरुषों के लिए गेंद की परिधि कितनी होती है? तो पुरुषों के लिए गेंद की परिधि होती है अड़सठ से इकहत्तर सेंटीमीटर। कितना होता है? अड़सठ से इकहत्तर सेंटीमीटर। एंड दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महिलाओं के लिए गेंद की परिधि कितनी होती है? तो महिलाओं के लिए गेंद की परिधि होती है पैंसठ से सड़सठ सेंटीमीटर। पुरुषों के लिए अड़सठ से इकहत्तर सेंटीमीटर, महिलाओं के लिए पैंसठ से सड़सठ सेंटीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोलकीपर किस रंग की टोपी पहनता है? तो जो गोलकीपर होता है वह लाल रंग की टोपी पहनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, water polo के खेल में खिलाड़ी के नंबर कहाँ पड़े हुए होते हैं? तो टोपी पर पड़े हुए होते हैं। कहाँ पे पड़े हुए होते हैं गोल water polo में खेल के खिलाड़ियों के नंबर? तो टोपी पर पड़े होते हैं। नेक्स्ट है, खिलाड़ी की टोपी पर नंबर कहाँ पे पड़े होते हैं? तो खिलाड़ी की टोपी पर जो नंबर होते हैं वह दाएं बाएं पड़े होते हैं। कहाँ पे? दाएं बाएं पड़े होते हैं। नेक्स्ट दोस्तों, एक मैच में कितने खिलाड़ी बदले जा सकते हैं? तो एक मैच में सात खिलाड़ी बदले जा सकते हैं। जैसे कि दोस्तों water polo में सात खिलाड़ी होते हैं एक टीम में खेलने वाले। तो कबड्डी, खो खो, हैंडबॉल ये तीनों जो हैं उसमें सात सात खिलाड़ी होते हैं। तो कितने खिलाड़ी बदले जा सकते हैं? तो सात खिलाड़ी। तो एक पक्ष में सात खिलाड़ी यानी कि छः खिलाड़ी होते हैं, एक गोलकीपर होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि सब्स्टिट्यूट खिलाड़ी मैदान में कहाँ से अंदर आ सकता है? तो सब्स्टिट्यूट खिलाड़ी मैदान में कहीं से भी अंदर आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा अधिकारी खेल का वास्तविक समय, टाइम आउट, मध्यांतर और अन्य व्यवधान के समय को रिकॉर्ड करता है? तो सेक्रेटरी। नेक्स्ट है, एक टीम किसी एक मैच में कितने टाइम आउट ले सकती है? तो दोस्तों water polo में एक टीम एक मैच में कितने टाइम आउट ले सकती है? तो दो टाइम आउट ले सकती है। जैसा कि water polo का जो गेम होता है आठ आठ मिनट के चार क्वार्टर में खेला जाता है और मध्यांतर पाँच मिनट का होता है, यानी आठ एक क्वार्टर होता है आठ दो आठ का, यानी कि एक मैच होता है आठ दो आठ का जिसमें दो क्वार्टर होते हैं, दो मिनट रेस्ट, फिर मध्यांतर पाँच मिनट का, उसके बाद फिर आठ दो आठ का, यानी इस प्रकार चार क्वार्टर होते हैं। और प्रत्येक टीम प्रत्येक क्वार्टर में एक टाइम आउट ले सकती है, यानी कि एक टीम एक मैच में दो टाइम आउट, एक मैच में कितने क्वार्टर होंगे? दो क्वार्टर, फिर दूसरे मैच में दो क्वार्टर, इस प्रकार एक मैच में दो टाइम आउट ले सकती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक टाइम आउट कितनी समय अवधि का होता है? तो प्रत्येक टाइम आउट जो होता है एक मिनट का होता है। कितने मिनट का होता है? एक मिनट का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टाई की स्थिति में अतिरिक्त समय में कितने टाइम आउट मिलते हैं? तो टाई की स्थिति में अतिरिक्त समय में एक टाइम आउट मिलता है। नेक्स्ट है, अगर किसी टीम ने मैच में एक भी टाइम आउट न लिया हो तो अतिरिक्त समय में कितने टाइम आउट मिलेंगे? तो अतिरिक्त समय में कितने टाइम आउट मिलेंगे? एक टाइम आउट। ठीक है, नेक्स्ट है, मैच जब प्रारंभ होता है तब दोनों टीमों की स्थिति क्या होती है? तो जब मैच प्रारंभ होता है तो दोनों टीमों टीमें जो है गोल लाइन के से एक मीटर आगे रहती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब मैच प्रारंभ होता है तो बॉल कहाँ स्थित होती है? तो मध्य में। कहाँ पे स्थित होती है? मध्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोल पोस्ट की चौड़ाई कितनी होती है? तो water polo में गोल पोस्ट की चौड़ाई जो होती है तीन मीटर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोल पोस्ट पानी की सतह से कितना ऊपर रहता है? तो जो दोस्तों जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं, जो गोल पोस्ट होता है पानी की सतह से 90 सेंटीमीटर ऊपर रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मध्य रेखा किस रंग की होती है? तो मध्य रेखा सफेद रंग की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि गोल लाइन से आगे दो मीटर की दूरी पर स्थित लाइन का रंग कौन सा होता है? तो कौन सा होता है? लाल रंग का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोल लाइन से आगे पाँच मीटर की दूरी पर लाइन का कौन सा रंग होता है? तो यहाँ पे पाँच मीटर की दूरी पर गोल लाइन से हरा रंग का होता है। नेक्स्ट है, साइड लाइन गोल लाइन से दो मीटर पहले किस रंग की होती है? तो वह होती है लाल रंग की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइड लाइन पर गोल लाइन से दो मीटर चिन्ह के बाद अगला तीन मीटर किस रंग से चिन्हित किया जाता है? तो हरे रंग से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये हरा रंग नहीं दोस्तों, ये आपका होगा पीला रंग, ठीक है। बाईसवां क्वेश्चन का आंसर है, साइड लाइन पर गोल लाइन से दो मीटर चिन्ह के बाद अगला तीन मीटर किस रंग से चिन्हित होगा? तो पीले रंग से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि साइड लाइन पर पाँच मीटर चिन्ह के बाद मध्य रेखा तक किस रंग की लाइन होती है? तो ये होता है आपका हरा रंग का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोल के बार यानी कि जो बार होता है खंभे के सामने की चौड़ाई कितनी होती है? तो seven point five centimetre, seven point five centimetre.
नेक्स्ट है दोस्तों, water polo के खेल में कितने रेफरी अधिकतम हो सकते हैं? तो कितने हो सकते हैं? दो रेफरी हो सकते हैं अधिकतम। नेक्स्ट है, अगर चारों क्वार्टर खेलने के पश्चात मैच बराबर होता है तो निर्णय क्या लिया जाएगा? तो दोस्तों उस समय अतिरिक्त समय दिया जाएगा। चार क्वार्टर खेलने के बाद अगर मैच बराबर होता है तो अतिरिक्त समय दिया जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है कि अतिरिक्त समय कितने समय का होता है? तो अतिरिक्त समय दोस्तों तीन तीन मिनट का दिया जाता है, बीच में दो मिनट का रेस्ट के साथ। नेक्स्ट है दोस्तों, अतिरिक्त समय के बाद भी मैच बराबर हो जाए तो निर्णय किस आधार पर लिया जाएगा? तो उसके बाद भी जब बराबर हो जाए एक्स्ट्रा टाइम के बाद भी, तो निर्णय पेनाल्टी शूट आउट के आधार पर लिया जाएगा। नेक्स्ट है, पहली पेनाल्टी कौन मारेगा, इसका निर्णय कैसे लिया जाता है? तो कैसे लिया जाता है इसका निर्णय? टॉस के द्वारा। कैसे लिया जाता है दोस्तों इसका निर्णय? इसका निर्णय लिया जाता है टॉस के द्वारा। एंड दोस्तों जैसा कि water polo में एक टीम के पास बॉल आने के पश्चात ज़्यादा से ज़्यादा कितने समय के अंदर विरोधी को टीम को विरोधी गोल में अटैक करना पड़ता है? मान लीजिए आपके पास बॉल आया और आपको तीस तीस सेकेंड के अंदर विरोधी गोल में अटैक करना पड़ता है। कितने सेकेंड के अंदर? तीस सेकेंड के अंदर। तो इसको भी ध्यान में रखिएगा। तो दोस्तों ये था आपका water polo से रिलेटेड क्वेश्चंस। आई होप कि आपको समझ में आए होंगे। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। जो भी डाउट होंगे वो भी बताइए, मैं डाउट क्लियर करने की पूरी कोशिश करूंगी। एंड दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और डेली बेसिस बने रहिए मेरे चैनल पे बेहतरीन जानकारी के लिए, और अपना प्रैक्टिस करते रहिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।